नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर जिस पर हम आपको बताते हैं कि किस तरहा आप किस को कैसे अपने वश में कर सकते हैं, किसी को कैसे अपना बना सकते हैं, अपना खोया हुआ प्यार वापिस पा सकते हैं, आज पिर एक ऐसा ही आसान सा मंत एक ऐसा ही आसान सा वशीकरण का टोटका जो आज मैं आपके लिए लेकर आए हूँ अगर आप इस वशीकरण विधी को बताए गए तरीके से संपन करते हैं तो निश्टित रहिए आपका मनचाहत कार्य पून होगा और वो व्यक्ति जिससे आप प्रेम करते हैं आपके वश म होगी और वो सामगरी मात्र एक कागज है जी हां मात्र एक कागज की मदद से किस तरह किसी को वश में कर सकते हैं या आज मैं आपको बताऊंगी हमें चाहिए एक कागज और एक मारकर इस कागज और इस मारकर की मदद से आप किस तरह किसी को भी अपने वश में कर सकते हैं और देखिए किस प्रकार एक सिध्व मंत्र के उचारण से वो व्यक्ति आपके वश में हो जाएगा. तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है? आपको एक plain paper लेना है और ये कागस सफेध होना चाहिए तो बहुत बढ़िया रहेगा. अब इस कागस पर उस व्यक्ति का नाम लिखना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं. उसके बाद कागस को फोल्ड करना है दर्शको कागस छोटा ही होना चाहिए जादा बड़ा कागस लेनी की आवशक्ता नहीं है. तो इस तरह इस कागस को फोल्ड कर लेंगे इसे अपने हाथ में रखेंगे और जो मंत्र में आपको बताने जा रही हूँ उस मंत्र का उचारण करेंगे जब उस मंत्र को 21 बार उचारण करेंगे तो जो व्यक्ति है जिसे आप अपने वश में करना चाहते हैं वो पूर्ण मात्र से एक व्यक्ति एक इंसान आपके वश में हो सकता है वो मंत्र है ओम सम सम होनाई हीम हीम ओम फट जी हां उस व्यक्ति का ध्यान करके मंत्र का उच्चारण करना है जिसे आप वश में करना चाहते हैं इस तरह इस मंत्र का 21 बार उच्चारण करना है उसके बाद ये जो का जहां किसी भी प्रकार की अपवित्र वस्तू या सामगरी ना हो, जैसे आप इसे मंदिर में लख सकते हैं, क्योंकि मंदिर से पवित्र और कोई स्थान नहीं होता, तो इसे आप मंदिर में लख सकते हैं, तीन घंटे के बाद इस कागस को निकाल कर इसे जला देना है, इसे ज प्रवा होती जाएगी वो इंसान आपकी ओर खीचा चलाएगा दोस्तो इस बात का ध्यान रखे कि विधी उसी अनुसार करनी है जिस तरह मैंने आपको बताई है जो सही तरीका है उसी तरह से इस वशी करण को कीजिएगा सही तरीके से मंत्र उच्चारण कीजिएगा और उस व्यक्ति को अपना बनाईए दर्शको मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपकी कोई समस्या है आप किसी चीज से परेशान है तो आप हमारे गुरूजी से फोन कर सकते हैं अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं धन्यवाद